दोस्तों इस टाइम लोगों के मन में काफी ज़्यादा कन्फिजन की रेट हो रही है कि कौन सी वाच पर्चेस करें रेल मी वाच 2 प्रो के लिए जाएं या फिर नॉइस कलर फिट अल्टरा को पर्चेस करें क्योंकि दोनों सेम प्रैस रेंज में आती है तो आज मैं इन दोनों का कंपरेजन वीडियो लेकर आया हूँ ताकि आप लोगों की जितने बी डाउटे वो क्लियर हो जाएं तो दोनों को टेस्ट करेंगे देखेंगे कि कौन सी वाच ज्यादा बितर है और आप लोगों को कौन सी वाच पर्चेस करने चाहिए तो अगर आप लोग इन दोनों वाच में से कोई भी वाच पर्चेस करने के सोच रहे हैं वीडियो को पूरा इंट तक जरूर देखें हलो दोस्तों मेरा नम नासीर है और आप देख रहे हैं एबी टेक व्लोग चैनल पर नहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथे साथ बेल आइकन प्रेस करके ओल कर दें तक आने वाली वुडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे हैं चलिए वुडियो को शुरू करते हैं तो यह ही दोनों वाच राइट सेट में है रियल मी वाच टू प्रो और लेफ्ट सेट में है नोइस कलर फिट अल्ट्रा सबसे पहले दोने की बॉक्स की बात करें तो यहाँ पर रियल मी में आपको कुछ इस तरह का बॉक्स मिलता है और कलर फिट अल्ट्रा में आपको कुछ इस तरह का बॉक्स मिलता है और बॉक्स कंटेंट की बात करें तो दोनों में आपको पेपर वर्क मिल जाता है और उसके बाद रियल्मी में आपको कुछ इस तरह का पावर डॉक मिलता है जिस पर रखकर आप वाच को चार्ज कर सकते हैं और इसकी क्वालिटी काफी अमेजिंग है वहीं बात करें नोइस क्लर फिट अल्टरा की तो यहां पर आपको कुछ इस तरह का मेगनेटिक केबल मिलता है तो इससे अब वाच को चार्ज कर सकते हैं बाकि यहां पर इसकी क्वाल्टी मुझे ज्यादा अच्छी लगी डिजाइन एंड बिल्ड क्वाल्टी की बात करें तो यहां पर दोनों वाच की डिजाइन काफी अच्छी मिल जाती है और यह आप लोगों के ऊपर है काउन से डिजाइन आप लोगों को अच्छी लगती है बाकि मैं अपनी बताओ तो मुझे नौइस कलरश्फिट अल्ट्रा की डिजाइन ज्यादा अच्छी लगी वहीं बिल्ड क्वाल्टी की बात करें तो यहां पर आपको नौइस कलरश्फिट अल्ट्रा में अलूमिनम ऑल्ट्रा की बिल्ड मिलती है जो काफी सॉलिड लगत कर सकते हैं तो मुझे रियल्मी का स्ट्राइप ज्यादा बहतर लगा नौइस में अपको ठीकटक स्ट्राइप रिचर मिल जाता है तो कोई भी इस च्ट्राइप पशेस करके इसमें लगा सकते हैं वेट की बात करें तो यहां पर मैटल बिल्ड होने के वाज़ा से इसका व तो दोनों की डिस्प्ले अमेजिंग है, शार्प है, ब्राइट है और कलर काफी पंची आते हैं, दोनों का पराम से आउटडूर में यूज़ कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, यहाँ पर आपको रियल्मी की डिस्प्ले में 600 निट्स के ब्राइटनेस मिल ज जाता है, जो की इखने में काफी प्रीमियम लगता है, तो थैस कि बात के दो यहाँ पर मुझे यहाँ पर मुझे रियल्मी की डिस्प्ले ज्यादा अच्छी लगी, वाटफेस की वाटफेस यहाँ आपको रियल्मी में 7 वाटफेस З्यादा मिलते हैं, wrestle यहाँ पर रियल् Color Fit Ultra की बात करें, तो दोनों में आपको काफी अच्छे अच्छे वाच फेस देखनों को मिल जाते हैं, उसके साथ ही दोनों वाच में कस्टम वाच फेस का फीचर भी मिल जाता है, तो अपने फोटो को वाल पेपर की तरह लगा सकते हैं, तो वाच फेस के मामने में मुझे दो बराबर लगी, क्योंकि दोनों में काफी अच्छे और काफी सारे वाच फेस मिल जाते हैं, और दोनों में एनिमेटेड वाच फेस भी मिल जाते हैं, अब आते ही फिटनेस वाले फीचर की तरफ, तो यहाँ पर आपको दोनों वाच में काफी सारी फिटनेस वाले फीचर मि मिल जाता है इस वाच माप को ड्रिंग वाटर रिमाइंडर और हैंड वाच रिमाइंडर का फीचर भी मिल जाता है वहीं बात करें रियल मीकी तो यहां पर आपको नैंटी स्पोर्ट्स मोड देखनों को मिलते हैं जो कि नौइस कलर फिट अल्टरा से काफी ज्यादा है वाच यहां पर आपको इस्ट्रेस मोरडरिंग का फीचर नहीं मिलता है उसके बाद यहां पर आपको सेडेंटरी रिमाइंडर ट्रिंग वाटर रिमाइंडर और मेडिटेशन रिमाइंडर का फीचर भी मिल जाता है तो फीचर के लिए आपको इस्ट्रेस मोरडरिंग का फीचर मिलता है बट यहां पर आपको 30 sports mode ज्यादा मिलते हैं और accuracy की बात के रहे तो यहां पर मुझे दोनों के accuracy अच्छी लगी बट realme में आपको ज्यादा accurate result मिलते हैं हाट rate की बात करे तो यहां पर आप देख सकते हैं 138 रहे और और खुर्ट अल्ट यहां पर 119 और 138 वह का ज्यादा accurate यहां पर आप देख सकते हैं कि इस पर के बात के रहे तो यहां पर आकसीमेटर में 96 और और इसकी बात के रियल मी की तो यहां पर 1997 आया तो दोनों के रियल्मी बिल्कुल एक जैसे आते है बाकि किसी भी वाच पर आप रिलाइन नहीं कर सकते हैं यहाँ पर मैंने 200 स्टेप लिए और देख सकते हैं नॉइस कलर फिट अल्टरा ने 188 काउंट किये और रियल मी ने 206 काउंट किये अभी मैं स्विच करने वाला हूँ लिफ्ट को राइड और राइड को लिफ्ट करने वाला हूँ और फिर देखते हैं कि कितना रिजल्ट आता है तो यहाँ पर मैंने अगेन 200 स्टेप लिए और देख सकते हैं रियल मी ने 200 एंट टू काउंट किये जबकि नॉइस ने 200 एकुरेट काउंट किये तो दोनों की रिजल्ट काफी एकुरेट आते हैं अधर फिचर की बात किरे तो यहाँ पर आपको दोनों वाच में वेदर फॉरकास्ट का फिचर मिल जाता है और काफी अच्छे से वर्क करता है और छे दिन का वेदर आप इसमें देख सकते हैं तो कि यहाँ पर मिल जाता है जो कि तो अग्ञाश करते हैं तो यह पर मिल जाता है जो कि перв pursued नहीं मिलता है तो कुछ फिचर इसमें मिलते हैं तो कुछ फिचर इसमें मिलते हैं और फिचर के लिहाद से देखें तो दोनों लगबग बराबर हैं अब बात करते हैं इन दोनों वाच की UI की और UI यह कैसी चीज़ है जो आपकी experience को अच्छा या बुरा बनाती है बाकी इन दोनों के UI में जमीन आसमान का फर्क है Realme में आपको काफी fluid UI मिलता है जबकि ColorFit Ultra में आपको काफी laggy UI मिलता है सबसे पहले Realme की बात करें तो यहाँ पर उपर से swap down करेंगे तो यहाँ पर आपको notification शो होगी निचे से swap up करेंगे तो यहाँ से menu open हो जाएगी उसके बाद left side से swap करेंगे तो यहाँ पर आपको control panel मिल जाता है जहां से आप यह सब feature यूज़ कर सकते हैं उसके बाद right side से swap करेंगे तो यहाँ पर आपको activity, sleep monitoring, heart rate उसके बाद यहाँ पर weather, music control, यह सब feature मिल जाता है डिस्पले पर टैप करके hold करेंगे तो यहाँ से watch face को change कर सकते हैं तो इस तरह का UI मिलता है और इसका UI काफी smoothly work करता है और काफी fast है वहीं बात करें color fit ultra की तो यहाँ पर उपर से swap down करेंगे तो notification show होगी उसके बाद नीचे से swap up करेंगे तो यहाँ पर आपको control panel मिल जाता है left side से swap करेंगे तो यहाँ पर आपको music control, उसके बाद sleep monitoring, breathing exercise, stress monitoring, heart rate और activity feature मिल जाता है और red side से swap करेंगे तो भी यही feature दिया गया है loop में है डिस्प्ले पर टैप करके hold करेंगे तो यहाँ से आप watch face को change कर सकते हैं और इसका UI मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा काफी ज्यादा lag करता है यहाँ आप आप देख सकते हैं जब स्क्रॉल करता हूँ तो देख सकते हैं कितने ज्यादा अटकता है जबकि इसका UI काफी perfect है तो UI के मामले में Realme ज्यादा अच्छी है अब बात करते हैं connectivity की तो यहाँ पर noise color fit ultra map को Bluetooth 5.1 का support मिलता है जबकि Realme में आपको Bluetooth 5.0 का support मिलता है दोनों के connectivity काफी अच्छी है कोई भी मुझे issue नहीं मिला बाकि जो notification आती है वो पहले noise color fit ultra में आती है तो थोड़ा सा यहाँ पर आपको benefit मिल जाता है वहीं application की बात करें तो noise में आपको noise fit application का support मिलता है और Realme में realme link application का support मिलता है दोनों के application काफी अच्छी है जो जो activity करेंगे आप यहाँ से देख सकते हैं और यहाँ से watch face लगा सकते हैं और भी काफी सारे feature दोनों के application मिल जाते हैं बाकि मुझे ज्यादा अच्छी realme link application लगी क्योंकि काफी simple application है और मुझे काफी पसन आई बाकि noise fit application भी काफी सही है और यहाँ पर भी आपको काफी सारे feature मिल जाते हैं दोनों watch map को call के message के notification मिल जाती है call को answer ने कर सकते हैं बस reject कर सकते हैं या फिर silent कर सकते हैं बट यहाँ पर आपको color fit ultra में quick reply का feature भी मिल जाता है जो कि कहीं न कहीं काफी ज्यादा useful है और यहाँ पर ऐसा कोई feature नहीं मिलता है बाकि message की बात करें तो यहाँ पर message को पढ़ सकते हैं बट reply करने का कोई भी option नहीं मिलता है और message के length की बात करें तो real me में ज्यादा लंब message आप पढ़ सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं जबकि color fit ultra में ज्यादा लंब message नहीं आता है कुछ lens का ही message आता है उसके साथ ही ColorFit Ultra में आपको हिंदी का सपोर्ट नहीं मिलता है तो अगर कोई हिंदी में मेसेज करता है तो इस तरह से लिखा हुआ आएगा जबकि यहाँ पर आपको Realme में हिंदी का सपोर्ट भी मिल जाता है तो आप अराम से हिंदी मेसेज भी पढ़ सकते हैं तो कहीं नोडिफिकेशन के मामले में मुझे Realme ज्यादा अच्छे लगी बाकि अगर कॉल आता है तो यहाँ पर आप क्विक रिप्लाइच दे सकते हैं तो यह कॉल के मामले में आगे निकल जाती है उसके साथ ही वैबरेशन की क्वालिटी की बात करे तो यहाँ पर मुझे कलर फिट अल्टरा का वैबरेशन ज्यादा अच्छे लगा ज्यादा स्ट्रॉंग आपको वैबरेशन मिलता है जबकि Realme में आपको ठीक ठाक वैबरेशन मिल जाता है बट यहाँ पर वैबरेशन के साथ एक अजीब सी बीप की आवाज आती है जो कि मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है दोनों वाच में आपको रेश टुएक फंक्शन भी मिल जाता है और यहाँ पर भी Realme बाजी मार जाती है क्योंकि Realme का रेश टुएक काफी ज्यादा फास्ट है बाकि नॉइस का थोड़ा सा स्लो है और दोनों काफी अच्छे से वर्ग करते हैं आप जितनी बार भी हैंड को टेश्ट करेंगे डिस्प्ले आउन हो जाएगी लाश्ट टी में बात करते हैं बैटरी बैक अप की तो यहाँ पर आपको Color Fit Ultra में 300 एमेच की बैटरी मिलती है और बैक अप की बात करेंkeeper तो यहाँ पर आपको 3-4 दिन का बैटरी बैक अप अराम से मिल जाएगा मैंने ज्यादा यूज किया है अगर अगर आप कम यूज करेंगे तो आपको ज्यादा भी बैटरी बैक अप मिल सकता है वहीं बात करें Realme की तो इसका बैटरी बैक अप मुझे काफी कमाल का लगा यहाँ पर आपको 390 एमिश की बैटरी मिलती है और इसमें आपको 7-8 दिन का बैटरी बैक अप अराम से मिल सकता है जब से वाच आई है मैंने एक बाद भी इसको चार्ज नहीं किया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी भी 62% बैटरी है तो इसका बैटरी बैक अप काफी कमाल का है और बैटरी के लिहाँ से देखें तो Realme Watch काफी आगे निकल जाती है तो बाते हैं Final Verdict पिक कौन सी वाच आप लोगों को पर्चेस करने चाहिए रियल्मी वाच टू प्रो या फिर नौइस कलर फिट अल्टरा प्राइस की बात करते हैं जलसा कि मैंने शुरू में बताया है कि दोनों का प्राइस अभी सेम हो गया है और 5000 में दोनों वाच आप पर्चेस कर सकते हैं बाकि कौन सी वाच आप लोगों को लेनी चाहिए तो यहां पर मैं आप लोगों को ज्यादा कन्फियूज नहीं करूँगा सबसे पहली चीज़ यहां पर आपको बिल्ड क्वालिटी ज्यादा अच्छी मिलती है इसके कंपेरिजन में उसके बाद दूसरा फीचर यहां पर आपको कॉल आने पर क्विक रिप्लाई का फीचर मिल जाता है जो कि मेरा फेवरेट है और यह फीचर काफी यूसफुल है जो कि रियल्मी वाच में नहीं मिलता है तो यहाँ पर आपको जो वाइबरेशन के क्वालिटी मिलती है वो ज्यादा अची मिलती है रियल्मी में आपको अच्छा वाइबरेशन मिल जाता है बड़ उसके साथ एक बीब की आवाज आती है जो कि काफी इरिटेटिंग लगती है तो ये तीन फीचर noise color fit ultra में ज्यादा अच्छी मिलते हैं बाकि इन तीन फीचर को छोड़कर जितने भी फीचर मिलते हैं सभी ममलों में realme watch में ज्यादा अच्छाप को फीचर मिलता है चाहे display की बात करे, accuracy की बात करे, battery backup की बात करे तो कमाल का मिलता है इससे डबल मिलता है और उसके साथ यहां पर आपको GPS का फीचर भी मिल जाता है तो कहीं न कहीं realme watch noise color fit ultra से काफी आगे निकल जाती है तो मेरे हसाब से 5000 में realme watch बेश्ट है और आप लोगों को इसके लिए जाना चाहिए बाकि noise color fit ultra भी काफी अच्छी watch है बट इसके सामने नहीं टिकती है और मेरे साब से realme watch 2 pro ज्यादा बेहतर watch है तो अगर आप लोगों को लेना है तो आपको link description में मिल जाएगा वहां से आप जाकर ले सकते हैं बस इस वीडियो में इतना ही आई होब आप लोगों को वीडियो पसान आई होगे और आप लोगों के जितने ही डाउट रहे होंगे वह clear हो गए होंगे तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए अपना ख्याल लखें टेक केर गूड नाइट